नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे अनलिमिटेड टेम्पलेट। अगर दोस्तों आपके पास WordPress Website है और आप अपने वेबसाइट को डिजाइन करने चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप एलिमेंटर के थ्रू से आप अपनी वेबसाइट को अच्छे से डिजाइन कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों एक प्लगइन को आपको इंस्टॉल करना पड़ता है, एक्टिवेट करना पड़ता है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे अनलिमिटेड टेम्पलेट को उठा के अपनी वेबसाइट को डिज़ाइन कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको जो टेम्पलेट होते हैं उनसे आपको सिर्फ इमेजेस, कंटेंट एंड वहाँ पे आपको कलर्स ये सब आपको चेंज करना होता है और बाकी आपको यहाँ पे कुछ भी चीज़ें आपको चेंज नहीं करना होता है। यहाँ पे आपको अनलिमिटेड टेम्पलेट मिल जाते हैं, बनाए बुने डिजाइन किए हुए आपको मिल जाते हैं। सिंपली आपको क्या करना पड़ता है कि टेम्पलेट को आपको यहाँ से इंस्टॉल करना पड़ता है, उसके बाद आप अपनी वेबसाइट में यहाँ से अच्छे से डिजाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अनलिमिटेड टेम्पलेट जिनसे आप अपनी वेबसाइट को एक अच्छा सुंदर बना सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बात कहनी चाहूँगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको आना है अपने डैशबोर्ड में, यानी कि आपको अपने WordPress को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपको आना है प्लगइन में, यहाँ पे आपको करना है ऐड न्यू प्लगइन। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि एलिमेंटर प्लगइन आपको यहाँ पे एक्टिवेट करना होता है। अगर दोस्तों आपने एलिमेंटर प्लगइन अभी तक इंस्टॉल नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ सबसे पहले आपको एलिमेंटर प्लगइन को इंस्टॉल करना होता है। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ एलिमेंटर से, ठीक है। आपको यहाँ पे ऐड न्यू करके यहाँ पे एलिमेंटर सर्च करना है। एलिमेंटर सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ये फर्स्ट वाला प्लगइन है जो Elementor Website बिल्डर करके, इस प्लगइन को आपको यहाँ पे इंस्टॉल नाउ करना है, देन एक्टिवेट। एक्टिवेट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि एक प्लगइन हमें यहाँ पे एक्टिवेट और करना पड़ता है। उस प्लगइन में दोस्तों आप उस प्लगइन की हेल्प से आपको अच्छे से आपको हेल्प मिल जाती है, बहुत सारे टेम्पलेट्स मिल जाते हैं, सारे टेम्पलेट्स की किट मिल जाती है। यहाँ पे हेडर, फुटर, मैप, ये सब बहुत सारी चीज़ें होती है दोस्तों, आप अपनी वेबसाइट में लगा सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना पड़ता है, वहाँ पे सारे डिज़ाइन आपको मिल जाते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि Elementor Website बिल्डर करके इस वाले प्लगइन को आपको एक्टिवेट करना है। जिन लोगों ने दोस्तों यहाँ पे एक्टिवेट किया हुआ है वो एक्टिवेट यहाँ पे इस प्लगइन को नहीं करेंगे, उनको सीधा करना है दोस्तों यहाँ पे Envato करके, Envato करके एक प्लगइन आता है, उस प्लगइन को दोस्तों आपको यहाँ पे इंस्टॉल नाउ करना होगा, ये वाला प्लगइन, ठीक है, Envato Elementor photo Elementor template करके इस वाले प्लगइन को आपको यहाँ पे एक्टिवेट करना है।
एक्टिवेट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि पेजेस में आना है, जिस पेज को आपको डिज़ाइन करना है उस पेज को आपको ओपन करना है। तो मुझे इस पेज को अगर डिज़ाइन करना है तो मुझे क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे सिंपली आपको अगर आप एलिमेंटर प्लगइन को एक्टिवेट कर दोगे उसके बाद दोस्तों आपको इस तरह का यहाँ पे दिखाई देगा एक ग्रीन कलर का। तो इस पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के दोस्तों यहाँ पे फ्री किट है। फ्री किट पे आपको जब क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इतने सारे टेम्पलेट मिल जाते हैं। अगर आप इस टेम्पलेट को भी ओपन करोगे तो इसके अंदर भी और टेम्पलेट हमें मिल जाते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले देखने के लिए यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट टैब में दोस्तों आपको सारे टेम्पलेट मिल जाएंगे, यानी कि आपके जो इस जो ये टेम्पलेट है जो यहाँ पे लिखा है कि स्टीम स्कूल, इस टेम्पलेट के अंदर और भी कितने टेम्पलेट हो आपको यहाँ पे दिखाई देता है। अगर आपको दोस्तों यहाँ पे कोई टेम्पलेट पसंद आता है, मान लो आपको कोई से भी टेम्पलेट यहाँ से पसंद आता है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इंस्टॉल किट करना है। सबसे पहले आपको इंस्टॉल किट करना है। जब यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा तो इंस्टॉल होने के बाद हमारा जो ये टेम्पलेट है आपको यहाँ पे दिखाई देगा इंस्टॉल किट पे। आपको फिर इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से करना है व्यू इंस्टॉल किट, ठीक है। आपको यहाँ पे भी दिखाई देते हैं। अब आपको जो यहाँ पे आपको पसंद आया उस टेम्पलेट को आपको क्या करना है कि होम पेज पे लगाना है। होम पेज में यानी कि आपको जिस पेज में आपको डिज़ाइन करना है, जो पेज आपको डिज़ाइन करना है, तो यहाँ पे कर देता हूँ इंस्टॉल टेम्पलेट। मान लो हमें ये वाला प्लगइन, ये वाला सॉरी ये वाला टेम्पलेट मुझे पसंद आया, तो यहाँ पर आपको इंस्टॉल करना है और इंसर्ट करने का दोस्तों हमारा जो ये टेम्पलेट होता है हमारे पेज में आ जाएगा, जिस पेज को हमें डिज़ाइन करना है, ठीक है। ये अभी जब यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो जाएगा तब हमें दिखाई देगा। अब आपको दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि जिस टेम्पलेट को हमने वहाँ से ऐड किया था वो टेम्पलेट आपको यहाँ पे आ गया, यानी कि जिस पेज को हमें डिज़ाइन करना था उस पेज में आ गया। अब दोस्तों यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, कंटेंट चेंज करना है और आपको अपने इमेजेस चेंज करना है और कलर्स वगैरह आप चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ से दोस्तों आपको बहुत अच्छे से टेम्पलेट मिल जाते हैं। देखो कितने अच्छे बनाए हुए टेम्पलेट आपको मिल जाते हैं। तो आपको यहाँ पे सिंपली फ़ोटो वगैरह चेंज करना पड़ता है। अब दोस्तों यहाँ पे जो फोटो आ रही है पीएनजी में, आपको अगर आपको किसी बैकग्राउंड में अपने इमेजेस लगानी है तो आपको पीएनजी में लगानी होती है। इसके बैकग्राउंड में भी यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि कौन सी इमेजेस हैं यहाँ पर, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करना है और इस स्टाइल में आपको मिल जाता है। यहाँ पे बैकग्राउंड लिखा हुआ है, बैकग्राउंड ओवरले में, ठीक है। तो ये जो बैकग्राउंड में आपको इमेज दिखाई दे रही है, ये इमेज कहाँ लगा रखी है इन लोगों ने, बैकग्राउंड ओवरले में। तो ऐसे करके दोस्तों आप लगा सकते हैं और अच्छे से डिजाइन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको और भी यहाँ पे टेम्पलेट चाहिए तो आपको सिंपली फिर क्या करना है, यहाँ पे Envato पे क्लिक करना है और यहाँ पे फ्री किट्स है। फ्री किट्स में जाकर दोस्तों आपको ये जितने भी टेम्पलेट हैं, इन टेम्पलेट को एक बार आप देखिए, जो टेम्पलेट आपको पसंद आएगा उस टेम्पलेट को आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों और भी आपको फ्री ब्लॉक्स मिल जाते हैं। फ्री ब्लॉक्स मतलब जैसे कॉन्टैक्ट हो गया, कॉपीराइट हो गया, एफ ए क्यू हो गया, हेडर हो गया, फुटर हो गया, फोकस इनबॉक्स हो गया, गैलरी हो गया, मैप हो गया, ये सब दोस्तों आपको यहाँ पे बनाए बुने मिल जाते हैं। जैसे कि अबाउट पे अगर मैं अबाउट पे क्लिक करूँगा तो आपको जैसे आपका अबाउट पेज होता है तो अबाउट पेज में आपको कैसे डिज़ाइन करना है ये सब दोस्तों आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक मिल जाता है कि आपको अबाउट पेज में क्या डालना है, कैसे आपको डिज़ाइन करना है, ये सब दोस्तों आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपली आज समझ में आ गया होगा कि मुझे कहाँ से अपने पेज को डिज़ाइन करना है। अनलिमिटेड टेम्पलेट आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो दोस्तों सिंपली आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे जो Envato प्लगइन मैंने आपको बताया, इस प्लगइन की हेल्प से दोस्तों आप अपनी वेबसाइट को अच्छे से डिज़ाइन कर सकते हैं। तो I hope you कि दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों मैं आपसे एक बात फिर से कहनी चाहूँगा, दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा और अपने पेज को डिज़ाइन कीजिएगा। तब तक दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।